हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम करेंगे question number two Brain Teasers का chapter thirteen introductiontographs। तो इसमें क्या बोला गया है, write the coordinates of each of the vertices of each polygon given below. ये तीन पॉलीगन दे रखे हैं, डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स दे रखे हैं, सभी के कोऑर्डिनेट्स आपने लिखने हैं। सबसे पहले आपको ए पॉइंट देखो, ए पॉइंट किस एक्सिस के ऊपर लाई कर रहा है, एक्स एक्सिस के ऊपर। तो जब भी कोई पॉइंट एक्स एक्सिस के ऊपर लाई करता है तो उसके एब्सिसा की वैल्यू तो होती है, ऑर्डिनेट की वैल्यू जीरो होती है। तो ए पॉइंट कहाँ पर है, टू के ऊपर, तो ए के कोऑर्डिनेट बनेंगे टू कॉमा ज़ीरो। मैं साथ साथ आपको दिखाऊंगा और साथ साथ में मैं आंसर भी लिख रहा हूँ, आप अपने कॉपी में इसको नोट डाउन करते चलें। ए के कोऑर्डिनेट्स मैंने बताए टू कॉमा ज़ीरो, क्यों? क्योंकि ये पॉइंट एक्स एक्सिस पे लाई कर रहा था। अब मैं आपको इसका बी बताता हूँ। बी, बी पॉइंट का डिस्टेंस देखो ऐसे करके वाई एक्सिस से कितना है, टू यूनिट्स है, और अगर एक्स एक्सिस से पूछूं तो भी टू यूनिट्स है। तो बी के कोऑर्डिनेट्स बन गए टू कॉमा टू, क्योंकि सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, the distance of the point from Y axis then distance of the point from X axis. तो बी के कोऑर्डिनेट्स भी आपने लिख दिए। अब लिखेंगे सी के कोऑर्डिनेट्स। तो ये देखो सी पॉइंट जो है वो एग्जैक्टली वाई एक्सिस के ऊपर लाई करता है, तो वाई एक्सिस के ऊपर एब्सिसा की वैल्यू क्या होती है, जीरो। और किस पॉइंट के ऊपर लाई कर रहा है, टू पे लाई कर रहा है, तो इसके कोऑर्डिनेट सी के बनेंगे जीरो कॉमा टू, राइट। अब पी के ऊपर चलते हैं, पी पॉइंट, पी के बाद साथ में क्यू भी है, क्यू के साथ आर है, आर के साथ एस है, राइट। अब देखते हैं कोऑर्डिनेट्स क्या क्या है। तो सबसे पहले आप ये पॉइंट ले लो, पी पॉइंट। तो देखो पी पॉइंट का डिस्टेंस वाई एक्सिस से जो है वो टू यूनिट्स है, और मैं ऐसे करूं तो एक्स एक्सिस से सिक्स है, तो पी के कोऑर्डिनेट्स बन गए two comma six. The distance of P point from Y axis is two and from X axis is six, तो टू कॉमा सिक्स बन गए। क्यू देखो, इसका डिस्टेंस वाई एक्सिस से फोर है और यहाँ से सिक्स है, तो क्यू के कोऑर्डिनेट्स बन गए फोर कॉमा सिक्स, राइट। अब देखते हैं आर के कोऑर्डिनेट्स। तो आर पॉइंट का डिस्टेंस ऐसे ऐसे देखो वाई एक्सिस से फाइव है और यहाँ से ऊपर तक देखोगे तो एट है, तो ये बन गए फाइव कॉमा एट। आर के कोऑर्डिनेट्स बन गए फाइव कॉमा एट। अब एस की तरफ चलते हैं, एस पॉइंट, एस पॉइंट ये है, वाई एक्सिस से डिस्टेंस देखो कितना है थ्री, और ऊपर को जाके देखो तो एट, तो एस के कोऑर्डिनेट्स बन गए थ्री कॉमा एट।
अब रह गए point L M N, L M और एन। अब इनके भी कोऑर्डिनेट्स लिख लेते हैं एल एम एन के, राइट, सेम प्रोसीजर। ये पॉइंट एल आपको दिखाई दे रहा है, इसका डिस्टेंस वाई एक्सिस से फाइव है और यहाँ से फोर है, तो फाइव कॉमा फोर इसके कोऑर्डिनेट्स हो गए, फाइव कॉमा फोर। अब पॉइंट एम देखते हैं। एम पॉइंट जो है वो ये है, वाई एक्सिस से कितना डिस्टेंस पर है एट और एक्स एक्सिस से कितना डिस्टेंस पर है टू, तो एम के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे एट कॉमा टू। अब लास्ट पॉइंट रहा एन। एन पॉइंट तो एक्स एक्सिस के ऊपर ही लाई कर रहा है, तो इसका ऑर्डिनेट जीरो होगा, एब्सिसा फाइव होगा, तो एन के कोऑर्डिनेट्स आ गए फाइव कॉमा जीरो। इसको बोलते हैं इंटरप्रिटेशन ऑफ ग्राफ। ये इंटरप्रिटेशन से ये पता चलता है कि आपको ग्राफ की कितनी थॉरो अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है। तो कोई भी क्वेश्चन जो इस तरह के हों आपने करने हैं, उससे आपके ग्राफ, ग्राफिकल नॉलेज पता चलेगा। तो आपको ये एक्सप्लेनेशन कैसी लगी, write in the comment section, like the video, thank you.